भारती किसान यूनियन ने अपनी 15 सूत्री अमांगों को लेकर शुकरवार को ट्राक्टर तिरंगा यात्रा निकाली जंडे बैनर लगा कर किसान ट्राक्टरों को लेकर कलेक्टरेट पहुँचे और प्रदर्शन किया किसान यूनियन के पदाधिकारियों ने मुख्यमंत्री के नाम प्रशाशनिक अधिकारियों को ग्यापन दिया भारती किसान यूनियन ने शुकरवार को कलेक्ट्रेट पर जोरदार प्रदशन किया इस दोरान जमकन नारेबाजी की गई इसके बाद मुख्यमंद्री योगी आदितेनाद के नाम प्रसाशुनिक अधिकारियों को ग्यापन दिया गया पताधिकारियों का कहना है कि 15 सूत्री मांगों को लेकर ट्रेक्टर तरंगा यात्रा निकाली गई है मांग पूरी नहोने पर आंदूलन किया जाएगा जाता कि किसानों की बात तो आपको मानने ही पड़ेगी कुछ मांग है हमारे रायपूर और रहनकला की एक मांग मानी गई सिर्फ मंत्री जी ने आगरा में आकर उसकी गोशना की जमीन बापिस करो या उनको जो चार गुना जो अधिगर्ण जो जिस तरह से जो नया चलना है प्रोसेज उसके इसाफ से किसानों को लेकर के भारती किसान यूनियन के राश्टी प्रवक्ता चौदी राकेश ट्रिके साब ने हमारे वीच में लोगों को बेजा है हम इनसे सबसे बहुत बहुत धन्यवाद और सितंबर में ये मांगे नहीं माने गई तो सितंबर में भारती किसान यूनियन के राश्टी प्रवक्ता चौदी राकेश टेक है फिर आगरा में हैं फिर गर जाएंगे और गर भारती किसान यूनियन के नेता किसानों के साथ ट्रैक्टर लेका कलेक्टरेट के अंदर पहुंच के जुलादीकारी कारेले के सामने ट्रैक्टर खड़े कर मुखेवंद्री के नाम ग्यापंदिया पतादिकारियों का कहना है कि प्रदेश सरकार निजी नलकूपो में लगे मीटल लगवाने की प्रकरिया पर ततकाल प्रभाव से रोक लगाए इसके साथ ही पुर्व में मिलने वाली लाइट दिलाई जाए जिससे किसानों को सहुलियत मिल सकेगी अभी तक मानि मुख्मत्री जी निया करकर कि कहां कि या तो इक साथा पैसा भी नहीं कर रहे आप अभी तक कोई विशेश रूप से कोई इंहीं है अमने क्विशन अometer अपर जैसी तमाम समश्या है जमीन पंए इंदर लिए अगर नहीं होता है तो ट्रेक्टर तिरंगा यात्रा में शामिल नेताओं का कहना था कि पानी की विकराल समस्या बनी हुई है 12 विकार सखंड डार्क घोशित है इस वज़े से आगरा में बैराज की अवश्रकता है पूर में बैराज बनना तै था पैसा भी आया लेकिन जन प्रतिनिदियों की उदा सींता के कारण बैराज नहीं बन सका इस तरह किसानों की पंदर सूत्रिय मांग पूरी करने की मांग की गई है सीनियूस के लिए उमेश शर्मा की रिपोर्ट